Na Cake Na Icecream Na Kulfi. हफ़्ते में आप कई बार ये मिठाई गर्मी के दिनों में बनाकर खाएँगे। इतनी स्वादिष्ट, टेम्पटिंग, डिलीशियस बनकर बस दही से बनाई है ये मिठाई, घर पर आसानी से तैयार हो जाती है। Multi Kitchen Pune में मैं स्मिता मागाड़े आप सबका स्वागत करती हूँ। स्वादिष्ट, डिलीशियस, टेम्पटिंग ऐसी दही की मिठाई बनाने के लिए सबसे पहले पैन को कर लेंगे गरम और फिर इसमें डाल देंगे दूध। दो कप फुल क्रीम वाला दो कप दूध लेना है और फिर इसमें डाल देंगे आधा कप चीनी। चीनी डालने के बाद कंटिन्यूसली हम इसे मिलाते जाएँगे ताकि चीनी अच्छी तरह दूध में मिक्स हो जाए, मेल्ट हो जाए। हाई फ्लेम पर ही ये पूरी प्रोसेस हमने करनी है। चीनी मेल्ट होने के बाद जो दूध है वो थोड़ा सा हम साइड में निकाल लेंगे। दो से तीन टेबलस्पून दूध हम साइड में निकाल कर रख देंगे। टोटल मैंने यहाँ फोर टेबलस्पून दूध साइड में निकाल लिया है और फिर से इसे कंटिन्यूसली मिलाते हुए इसे हमने कंडेंस मिल्क तैयार करना है। 10 से 15 मिनट लग जाते हैं इस प्रोसेस के लिए। आप देख सकते हैं कंडेंस मिल्क बनने के लिए तैयार है। बस कुछ ही समय में ये बनकर तैयार हुआ है। कंडेंस मिल्क आप देख सकते हैं। फ्लेम को तुरंत ही ऑफ कर देंगे और इसे पूरी तरह हम ठंडा कर लेंगे। इसे ठंडा करना मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, बहुत ज़रूरी है। घर पर ही कंडेंस मिल्क आसानी से तैयार हो जाता है, बाज़ार से ख़रीदने की भी ज़रूरत नहीं है। और फिर यहाँ लिया है एक टिन केक का, इसे मैंने घी से ग्रीस कर लिया है। फिर लेंगे बटर पेपर इसके बॉटम के आकार का, और ये बटर पेपर को भी मैंने ग्रीस कर लिया है। इसमें ये बटर पेपर रख देंगे और टिन को रख देंगे साइड में। अच्छी तरह इसे ग्रीस करना है। और फिर यहाँ लिया है जो दूध हमने साइड में निकाल के रखा था, फोर टेबलस्पून Custard Powder ली है, थ्री टीस्पून Custard Powder और दूध को अच्छी तरह मिक्स करेंगे, लम्स फ्री बनाएँगे, बिल्कुल कोई गांठें नहीं रहनी चाहिए। अच्छी तरह से फेंट लेंगे कस्टर्ड पाउडर और दूध को, ये फेंट कर तैयार है। फिर लेंगे एक बड़ा वाला बाउल, उसमें डाल देंगे घर का बना दही, वो भी फ्रेश वाला, ज़्यादा खट्टा ना हो इस मिठाई के लिए घर का बना दही लेना है। मैंने फुल क्रीम वाला दूध लिया, उसका दही लगाया और ये दो कप दही डाल देंगे बाउल में और इसे भी अच्छी तरह फेंट लेंगे दही को मुलायम ऐसा। फिर जो कंडेंस मिल्क घर पर तैयार किया है ये पूरी तरह ठंडा हो चुका है, इसे मिक्स करेंगे इस दही में। अच्छी तरह मिक्स करना है दही में ही।
पूरी तरह बिल्कुल कोई गांठें नहीं रहनी चाहिए, कोई लम्स नहीं रहने चाहिए। इसी तरह हम दही को अच्छी तरह फेंट लेंगे। दही भी, कंडेंस मिल्क भी हमने फेंट लिया है। विस्कर से भी फिर एक बार इसे अच्छी तरह फेंट लेंगे और फिर इसमें डाल देंगे आधा कप Icing Sugar. आप स्वाद अनुसार चीनी कम या ज़्यादा कर सकते हैं। यहाँ हमारे घर में मीठा पसंद है, इसलिए मैंने आधा कप चीनी Icing Sugar फिर से डाल दी है और फिर से इसे मिक्स कर लेंगे विस्कर से। ये मिक्स होके तैयार है। फिर डाल देंगे जो Custard Powder हमने दूध में मिलाई है वो डाल देंगे। आप इसमें फ्रूट का भी स्वाद मिक्स कर सकते हैं और फिर इसे अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। Custard Powder के साथ अच्छी तरह मिक्स कर लेना है जब तक हल्का सा इसका कलर चेंज ना हो। इसका कलर चेंज हुआ है और ये अच्छी तरह मिक्स हुआ है। और फिर यह टिन भी ग्रीस होके तैयार है। ये मिश्रण पोर करेंगे, टिन में डाल देंगे। टिन में ये केक नहीं है जो फूलता है, बस ये इसे हमने स्टीम करना है एक 30 मिनट के लिए। आप इसे कुकर में भी स्टीम कर सकते हैं या पैन में, लेकिन मुझे आसानी कुकर में लगी। कुकर में डाल दिया पानी, रख दिए एक डिश और फिर पानी उबल रहा है कुकर में। यहाँ इसे फॉइल पेपर लगा लेंगे। टिन को अच्छी तरह से इसे पैक करना है ताकि इसमें कोई हवा ना जाए, इसलिए अच्छी तरह इसे लॉक कर देना है। साइड से पूरी तरह लॉक कर देंगे इसे प्रेस करके और ये तैयार है स्टीम होने के लिए, बॉईल होने के लिए। और फिर कुकर में यहाँ पानी उबल चुका है। ये बर्तन जो टिन है वो रख देंगे हम कुकर में और इसे ढक्कन लगाकर एक 30 से 25 मिनट के लिए अच्छी तरह बॉईल कर लेंगे। बिना सीटी का मैंने यहाँ ढक्कन लगा लिया है, सीटी को निकाल दिया है और हाई फ्लेम पर 20 से 25 मिनट के लिए इसे अच्छी तरह बॉईल कर लेंगे। 20 से 25 मिनट हुए हैं, हम ढक्कन खोल कर देख लेंगे। फ्लेम को कर दिया है ऑफ और बीच में मैंने चेक किया था 20 मिनट बाद ये हुआ नहीं था तो और 5 मिनट के लिए इसे मैंने बॉईल कर लिया है। ये फॉइल पेपर पूरी तरह हटा लेंगे। फॉइल पेपर हटाने के बाद आप देख सकते हैं इसे पानी छूट जाता है। पानी छूटने पर कोई बात नहीं है। इसे ढक्कन रखकर एक घंटे के लिए नॉर्मल टेम्परेचर पर बाहर ही ठंडा होने देंगे और फिर फ्रिज में रखना है सात से आठ घंटे के लिए। और फिर आप देख सकते हैं ये इस तरह से तैयार हो जाता है। पानी निकालने के लिए आप इस तरह से पानी पूरा निकाल सकते हैं जब हम कुकर से निकालते हैं तभी। और फिर ये सेट हुआ है अच्छी तरह से ठंडा ठंडा भापा डोई बंगाली मिठाई। ये बंगाली मिठाई घर पर ही आसानी से तैयार हो जाती है। देखिए, जब हमने इसे डिमोल्ड किया तो पेपर भी बस टिन में रह गया है, ये आसानी से डिमोल्ट हुआ है। अभी हम इसे कट कर लेंगे मन चाहे आकार में। आपको जो शेप पसंद है उसी शेप में आप इसे कट कर लीजिए। हम इसे कट कर कर सजाएंगे ड्राई फ्रूट से। इसके ऊपर डाल देंगे पिस्ता के फ्लेक्स। पिस्ता के फ्लेक्स से बहुत ही बढ़िया टेम्पटिंग डिलीशियस स्वादिष्ट ऐसा ये लगता है। और बीच में रख देंगे चेरी। तैयार है ना केक Na Kulfi Na आइसक्रीम। ये है बंगाली मिठाई भापा डोई, दही से तैयार हो जाती है आसानी से। आप अगर एक बार इसे खाएंगे तो रोज़ आप गर्मी के दिनों में घर पर ये मिठाई बनाकर खाएंगे। इतनी स्वादिष्ट, टेम्पटिंग, टेस्टी। आप इसका टेक्सचर भी देख सकते हैं कितनी बढ़िया घर पर ही बनकर तैयार हुई है। इसे खरवस भी कहा जाता है। तो ज़रूर ज़रूर ये मिठाई आप घर पर बनाइए। Multi Kitchen Pune चैनल को जो पहली बार देख रहे हैं तो ज़रूर ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन कॉल को क्लिक कीजिए ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। कमेंट ज़रूर कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। खाते रहिए, खुश रहिए।